एक चोटी लेटकी, जब से वो 6 साल की थी, तब से लेकल 17 साल तक वो एक बुड़े आदमी के साथ रहती है जब वे 17 साल की होगी, तब वे दोनों शादी करने वाले होते है इसके बात क्या होते है, यह जानने के लिए दबाओ 2005 की मुवी मैं आपको एस्टोरी कहा जा रही है, क्या हो रहा है तो इसके लास्ट में मैं आपको एक पूरा एक्स्मिनेशन दूँगा, कि जो इवेंट्स थे, यह क्यों हो रहे थे यह बहुत ब्यूटिफुल मुवी है, तो डारेकली स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है, और हमें ओल्ड मैन दिखता है उसके पास बो एन एरो होते है, इस बो को वो स्टिंग्स बानता है और इससे एक वाइलिन के तरह डिवाइस बना लेता है इसके साथ जो लड़की है, वो हमें दिखती है इसके आखो पर यह काजल लगाते हैं हमें दिखता है और इसके बाद यह म्यूजिक बजा रहा है यह दोनों जो होते हैं, एक बोट पर रहते हैं एक फीशिंग बोट होते हैं इस पोर्ट को ये old man train करता रहता है, आज भी कुछ लोगों को इसने ये rain किया होता है, जब ये लोग fishing करने के लिए आते हैं, तो इस लड़की को देखते हैं, इसे अपने पास बुलाते हैं, ये दोनों जो हैं, इनकी relationship इने पता नहीं है, ये इस लड़की से बुचते हैं, इस मेंसे एक आदमी कहता है, कि इन दोनों decide किया है, कि जब ये 17 साल के होगी, तब ये दोनों शादी करने वाले हैं, उसका friend उसे कहता है, कि आपने अपने फीजिंग करो, नेक जो बो आएगा, वो तुमारे body में ही घुसेगा, ये old man जो है, ये fortune बताता है, अभी अभी हम चुन कैसे बताता है, इसकी मेतर में दिखाए गई है, जिस boat पर ये रह रहे होते हैं, इस boat पर एक जुला होता है, ये लड़की जुले वर बैठती है, और इसके बाद ये old man bow and arrow लेता है, इस जुले के पीछे ही बुद्ध की painting होती है, जब ये लड़की जुला जुलती है तो bow and arrow से ये बुद्ध की मूर्थी पर bow मारता है, ये इस लड़की को लग सकते है, पर ये लड़की उस वर बहुत ज़ादा ट्रस करती है, old man का निशाना कभी भी नहीं चुकता, जब ये तीन arrow चलाता है, तो ये लड़की old man के पास आती है, ये actual में ये लड़की बता सक इसके कान में मैसेज दे देती है, ये old man विचे इस आदमी ने पूछाता, उसको सब कुछ कह देता है, ये मैसेज क्या है, ये हमें सुना है नहीं देता, पर ये जो आदमी है, ये मैसेज सुन कर बहुत इडिस्टब हो जाता है, इसके बाद ये फिशिंग करने वाले दोनो वो लेकर आता है, ये लड़की कभी भी शहर नहीं गई है, जब से उस 6 साल की थी, अब वो 17 के होने वाली है, तब तक वो पूरी वर्ल्ड से दूर रही है, ये old man इस लड़की को नहिलाता है, रात हो जाती है, तब अपने bow and arrow से वो एक instrument बना लेता है, ये instrument बोट के उपर जाकर वो बजाते रहता है, ये एक तरह का meditation represent करता है, arrow as a powerful weapon और meditation ये दो तरीके से हमें दिखाय जाता है, रात में हमें दिखता है, कि old man इस लड़की के पास आता है, measuring tape इसके पास होती है, और उसकी height क्या हो गई है, ये वो देखता है, फिर वो calendar के पास जाता है, calendar में जाक आज का दिन जो खतम हो चुका है, इसको mark कर देता है, यहां में दिखता है, एक मंद के बाद ये लड़की 17 साल की होने वाली है, और calendar पर लिखा होता है, कि इस दिन पर ये दोनों शादी करने वाले है, नेक्स दिन ये old man फिर से supplies देने के लिए जाता है, इसके बाद हमें ये लड़की खाना खाते हुए, स्टिंग से इंस्ट्रूमेंट बजाते हुए, जूला जूलते हुए और पुरे बूट पर खेलते हुए में दिखते है, जब ये old man वापस आता है, तो इसके supplies में इस लड़की के लिए boots भी होते है, ये जो boots होते है, ये इसे अभी वो दे इनके पास एक मचली होते है, उसके कपड़ों में उटालते है, इसे वो field करने कोशिश करते है, पर ओल्ड मैन बाव लेता है, और एक जगा पर मारता है, इन दोनों को डरा देता है, ये दोनों उस पर चीर जाते है, और अपने आप में डिसकस करते है, कि हम चारों यहाँ अकेली है, हम दोनों ने अगर डिसाइड किया, तो old man को मार सकते है, ये दोनों फिर old man के पास आते है, और उसे unconscious करते है, लेड़की के पीछे लग जाते है, पर लेड़की वहाँ से भागने लग जाते है, इस बोट में अलग अलग जगा से भागते हुए, बोट के terrace पर आ खाएड जाते है, इस लड़के के पास headphones होते है, इसके पास जाती है, और इस headphones को पहन लेती है, ये song सुनना उसे बहुत इचा लगता है, इस लड़के को भी questions होते है, ये पुछता है, तुम्हेरी age क्या है, तुम School में कहां पढ़ती हो, तुम क्या कभी CEO गई हो, ये ऐसा questions उसे पूछता है, बाद में इसे ये भी पूछता है, ये जो old man है, क्या है तुम्हारा grandfather है, old man को ये लड़की इसे बात करी ये अच्छा नहीं लगता, तो इसके पास हो चला जाता है, headphones इस लड़की से निकाल लेता है, और उसे अंदर लेकर आता है, रात में old man इस लड़क जुन तुम बता सकते हो, इसके बाद जो सब इनका वे होता है, जिस तरह से fortune बताते है, ये सब होता है, old man बो चलाता है, ये लड़की जुला जुलती है, इस लड़की के पास से एरो चले जाते है, ये लड़का ये सब देखता है, जब लड़के के father को old man fortune बताता है, तो बहुत इक्षोश हो जाते हैं, इसके बाद यह लट्का फिर से जाने वाला होता है, जाते जाते हैं अपने जो headphone से इस लटगे को देखकर जला जाता है, जब यह headphone old man देखता है तो इस पर घुसा हो जाता है, यह headphone मुसे छीन लेता है, और locker में बन कर देता है, इसके बाद हमें फिर से इनका रूटीन दिखाया जाता है यह जो सब पहले करते थे यही वो फिर से कर रहे है रात में इनका जो बेड होता है लड़की नीचे सोती है और इसके उपर के बेड पर यह ओल मैन सोता है लड़की का हाथ पकड़ कर इसे सोना अच्छा लगता है जब ये old man फिर से city में चला जाता है तो उसके locker में क्या है ये ये लड़की देखना चाहती है इसमें इनके शादी का सब सामान होता है लड़की के जो clothes होते है ये पहन लेती है पूरे boat में वो घुमती है जो headphone उस लड़की ने इसे दिये थे ये भी वो पहन लेती है यहां में इस headphone के जो wire है ये audio device से connected नहीं है यहां में दिखता है यानि कि इस लड़की ने इसे headphone दिये है इसलिए इसे पहनने है रियल वर्ड का जो connection है ये इसे चाहिए है old man जब वापस आता है तो उसके headphone लेने के लिए वो इस पर चीड गई होती है ये इसके पास आता है और smile करता है इससे उसुला करना जाता है पर ये वहां से उठकर चली जाती है और एक आदमी यहां fishing करने के लिए आया होता है इसके पास आती है और उसके कंदे पर संग रखकर सो जाती है old man बहुत ज़्यादा जिलस हो जाता है ये इसको उठाता है और boat में बन कर देता है जो आदमी था उसे भी यहां से भगा देता है इसके बात के सीन में हमें ये लड़की आकास में plane देखती हुए दिखती है रियल वर्ल्ड की जो भी सब चीज़े होती है ये इसे बहुत ही intimidating लगती है इस रात हमें दिखता है कि old man calendar के पास आता है इस day को mark कर रहा होता है तभी इसे एक idea आती है next month अभी भी दूर है इसका जो पेशन से ये खतम हो रहा है अगले कुछ दिन वो mark कर देता है यानि कि ये दिन गुजर चुके ऐसा हो pretend करता है ये लड़की भी ये देख रही हुती है आज उस आत्मी के साथ इस इसे बात भी नहीं करे उससे लग रहा है कि इससे दूर जा रही है इसलिए जल से जल इससे अपने पास बूलाना चाता है next year में bow and arrow की practice करते हुए हमें दिखती है और वहाँ old man भी बेठा हुआ होता है ये old man पर निशाना लगा दिए ये भी उसके आख में आख डार कर वही बेठा रहता है ये लड़की फिर अपना mind change कर लेती है अब थोड़े दिनों बात हमें जो लड़का वहाँ आया था वो फिर से आता हुआ दिखता है ये लड़की इससे देख कर बहुत ही खुश होती है जब लड़का फिशिंग कर रहता है तो अपना एक डंबरू हो लेती है ये लड़की उसके पास जाती है उसके पास एक डंबरू होता है ये डंबरू उसके कान पर लगाती है और ये बजाने लग जाती है इस तरह से इस लड़के ने उसके headphones इसे introduce कराये थे इसी तरह से अपना डमरू भी इसको इंटर्डूस कराती है इसका जो world है यह उससे वो दिखाना चाती है रात में लड़की जब सोई हुए होती है तो लड़की के पास हो चली जाती है ओल्ड मैन अपना हाथ नीचे रखता है इस लड़की को हाथ पकरना जाता है पर वो यहाँ नहीं होती यह लड़की और लड़की एक दूसरे को किस करने वाले होती है तब यह old man देख लेता है ये इस लड़की को बोट में दूसरी जगा लेकर जाता है ये लड़का फिर उसे बात ही करने लग जाता है ये लड़का कहता है कि क्या तुम्हें पता है कि वो क्या फिल करती है इस लड़की को तुम बान कर नहीं डख सकते इस लड़की के जो parents है ये भी उसे ढूरना चाहते होंगे मैं इने ढूरन लोंगा और फिर से वापस होंगा इस दिन ये लड़का और इसके फादर इन दोनों के ओल्ड मैन वहाँ से भगा देता है ये लड़का यहाँ से चला गया है तो इस लड़की को बहुत ही बुरा लगता है इसे भी इस लड़की के बीचे जाना होता है जो old man के पास boat होती है इस पर वो ज़र जाती है इस boat को स्टार्ट करती है और वहाँ से जाने वाली होती है तो भी old man ने देख लेता है इस बोट में जड़ जाता है और इस बोट को रोग लेता है इसके बाद इस old man का जो patience है ये खतम हो जाता है इनके जो beds है ये एक दूसरे की ऊपर है तो इस beds को काट देता है side में इन दोनों को लगा देता है ये लड़की बहुत ही दुखी होती है पर तभी इससे देखता है कि जो लड़का है ये वापस आ चुका है ये old man को एक pomlet दिखाता है इसमें लिखा होता है कि ये जो लड़की है ये missing है इसके parents इसे डोन रहे है इस old man को ये बदाता है पर ये old man इस pomlet को नीचे फेक देता है लड़की को ये लड़का कहता है तुम्हें real world में जाना पड़ेगा old man अब ये arrow चला नहीं सकता जब रात में ये दोनों सोय होते है तो old man फिर से इसका हाथ पकड़ना चाता है पर इस बार ये इससे हाथ पकड़ने नहीं देती इसे control करने की कोशिश करता है पर इसे होई जापड लगा देती है अब ये old man इसपर नाराज होता है इससे बात है नहीं कर आता है दूसरे दिन जब यह बोट पर अकेला बेठा हो ओता है तो लड़की उसके पास जाती है यह उसके पास जाकर उससे पता रही होती है कि फ्लीज उस पर नाराज मत हो इसका जो गुस्टा होता है यह निकालना चाती है बोट रिपेर करते करते इस old man को चोट लगी होती है ये चोट ये लड़की पोच रही होती है old man इस पर बहुत ज़्यादा गुस्ता होता है तो इसे इसलाप करते है old man इसे इसलाप करते रहता है तो ये लड़का इस लड़की को बचाता है यह लड़का अब इस पर चीट गया होता है यह लड़का उससे कहता है तुम तो फॉर्चुन बता सकते हो क्यों न अब तुम फॉर्चुन बता दो इस लड़की का फ्यूचर क्या है यह तुम्हारे साथ रहेगी या मेरे साथ यह सब डिसाइड हो जाएगा ओल्ड मैन भी इसके लिए महान जाता है जब फिर से इस लड़की के पास से एरो चलाता है तो लड़का अब यह सहन नहीं कर पाता जिस जूले पर यह लड़की होती है इस जूले को वो काट देता है यानि कि इस लड़की को कोई भी हाम ना हो जो फॉर्चुन होती है यह लड़की ओल्ड मैन को बताती है और यही फॉर्चुन इस लड़की को वो बता देता है इस लड़की को यह बहुत ही अलग लगती है यह लड़का और लड़की फिर दोनों ओल्ड मैन के पास आते है यह कहते है कल हम जाने वाले है ये बोट आगे नहीं जा रही हुथी तो लड़की को समझ में आ जाता है कि हो क्या रहा है ये जो डोर होती है ये वो काट दिती है आगे जाकर इससे रियलाइज होता है कि जो सब हो रहा है ये गलत हो रहा है वो फिर से वापस आती है इस ओल मैन के पास आकर उसे हग कर लेती यह दोनों एक दूसरे के कंदे पर रोने लग जाते हैं इन दोनों ने एक दूसरे को रिजेक कर दिया था पर अब फिर से इन दोनों ने एक दूसरे को एकसेप्ट कर लिया है अब मैं दिखता है कि शादी के जो सब क्लोज से गराते हैं एक खटा कर दिये जाते हैं यह अब भी cloths पहन लेते हैं एक दूसरे को ready करते हैं अब धोनों शादी करने वाले होते हैं यह लड़की भी make up करती हैं सब सामानों लगाते हैं जो सब वीधी होती है एक की जाती है एक दूसरे को sweets किलाते हैं और इसके बाद इनकी शादी खत्म हो जाती है ओर्ड मैन के पास जो छूटी बोट होती है इस पर वो बैटकर दोनों हनीमून के लिए आगी चले जाते है जो लड़का होता है या बड़ी बोट पर ही रुखता है जो वीदी हुई थी या एक मुर्गा और मुर्गी थी यह लड़का फिर मुर्गा मुर्गी फास बेटता है और इस मुर्गी को मानने लग जाता है यह सिन रिप्रेजेंट करता है कि जो लड़की है इसने बहुत बड़ी मिस्टेक किये इसे ओ बजाना चाता था पर यह बचना नहीं चाती थी अब हमें दिखता है कि यह जो ओल्ड मैन है यह सब कपड़े इस लड़की को उतरता है उसके बाद अपना बो निकालता है और यह बजाने लग जाता है यह लड़की यह मुजिक सुनते सुनते सो जाती है अपना ये स्वांग खतम करकर ये old man खड़ा हो जाता है एक arrow लेता है आकास में छोड़ता है और इसके बाद ये पानी में कूच जाता है ये old man यहाँ suicide कर लेता है ये जो boat है ये फिर से इस लड़की के पास आ जाती है ये लड़की जब सोई हुई होती है तो अपने आपको प्लीज करने लग जाती है जब वो उठती है तो इस लड़की के साथ में वो वर्ल में जाते हुए में दिखती है ये ये movie end हो जाती है पर actual में हुआ क्या ये हम अब analyze करेंगे जैसे हमने पूरे movie में देखा था इस लड़की को दुनिया में जो सब दूख है जो सब चीज़े है ये सब experience करने से दूर रखना चाता है अलग-अलग लोग जब यहाँ आते है तो real world में रहते है तो इनसे प्रभाविते लड़की होती है ये लोग जब यहाँ आते है तो इस लड़की की curiosity ये represent करते है जो सब चीज़े इसके पास है इसके beyond उसे जाना है ये इस scenes represent करते है हम देखते हैं कि जो सब लोग आते है इसके साथ सोना चाते है इसका शोशन करना चाते है फिर भी जब लड़का वहाता है तो इस फिर से उसके साथ इस world में जाना चाती है जिस world में जाना चाती है ये pain से भरा हुआ है बहुत सारी गलत चीज़े इसे वहाँ देखने के लिए मिलेगी बहुत bad experience इसके हो सकते है फिर भी इसे यही experience करना है जब उसके age का ये लड़का वहाता है तो इससे वह बहुत ज़्यादा connect कर बाती है रियल वर्ल्ड की जो सब चीज़े होती है इससे वह attached हो जाती है old man का इस लड़की वह control था वो उसे हमेशा के लिए protect करकर अपनी बनाना चाता था पर जब ये लड़का आया जो सब चीज़े होई उसके बाद उससे पता चल गया था कि उस लड़की पर इसका कभी भी control नहीं था लड़की जो है ये free है इसकी decision वो ले सकती है और इससे world को देखना है तो इससे देखना चाहिए ये इसे एक जगा पर बान कर नहीं रख सकता इसलिए इस लड़के के साथ उससे वो जाने देता है इससे जड़ा होता है फिर भी इसे वो एकसे लड़की इसके पास फिर से वापस आ जाती है थोड़े से moment के लिए इसे अपना बना लेता है पर इसे मालुम है कि इसे इसे ये फिर सुसाइट कर लेता है और ये लड़की हमें एक बोड में अपने आपको प्लीस करते हो दिखते है जिस सीन में अपने आपको प्लीस करते हो दिखाए गई है ये रिजन करता है कि अब वो सब experience कर रही है जिस जगा पर वो confined थी अब उस जगा पर वो नहीं रहने वा बहुत सारी चीज़ों के बारे में सिखा कर जाती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीस इस वीडियो को लाइक करतीजेगा मैं इस तरह से बहुत सारी मुविस लेकर आता रहे तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफेशन आइकन बे दवाना मत भूलें यहीं कि आपको सब मुविस मिलती रहे वेसे मिलेंगे एक नई मुवि के साथ तब तक के लिए थाइंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया